कोरमा, स्टू या फिर भुना खा खा के आपका दिल हो गया है परेशान, कुछ नए खाने का दिल कर रहा है तो आज हम बनाएँगे हरी मिर्च टमाटर का बड़ा ही मज़ेदार, टेस्टी और सिंपल सा चिकन का सालन। तो अस्सलाम वालेकुम, आज हम अपने JUFI food में बनाने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन सा चिकन का सालन। तो जिसके लिए देखिए एक कढ़ाई ले ली है मैंने और उसमें तकरीबन हमने डाल लिया डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम करीब तेल सरसों का, ठीक है ना। और देखिए 200 ही ग्राम हमारी प्याज है जो मैंने स्लाइस कर ली है पतली पतली, और इसको करेंगे हम ब्राउन। तो तेल देखेंगे हम अच्छे से गर्म हो जाएगा, उसके बाद ही हम अपनी प्याज को ऐड करेंगे और इसको हमें सिंपली ब्राउन कर लेना है, जैसे करते हैं ना ब्राउन प्याज बिरयानी वगैरह में, इस तरीके की ब्राउन कर लेना है। तो ब्राउन करने के लिए थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि हमारी प्याज बहुत ही अच्छे से ब्राउन हो और क्रिस्पी हो। बस इसे चलाते चलाते अपनी प्याज को हम कर लेंगे बढ़िया तरीके से ब्राउन। ब्राउन करना है हमें, इसको बिल्कुल भी ज़्यादा डार्क कलर में नहीं लेके जाना। तो देखिए इस कलर की हमारी प्याज हो जाए माशाल्लाह, तब हमें निकाल लेना है। तो फटाफट से हम अपनी प्याज को निकाल लेते हैं। तो तेल को अपने साइड कर दें और प्याज प्याज हम निकाल लेंगे। तो देखिए फटाफट से सारी प्याज मैं निकाल लेती हूँ। और देखिए फटाफट से जो हमारा गोश्त है, ये 700 ग्राम हमारा गोश्त है, कीमा सॉरी चिकन है, तो उसको अच्छे से वॉश करके हम अपने तेल में ऐड कर देंगे और इसको बिना नमक वगैरह के एक दो मिनट के लिए इस तरीके से फ्राई करेंगे। जब तक ये पूरी तरीके से वाइट हो जाए हो जाए इतनी देर हमें इसको फ्राई करना है। इसके साथ ही थोड़े से खड़े गरम मसाले डाल दीजिए, जैसे तेज़पात, काली मिर्ची, आधी चम्मच ज़ीरा है, चार बड़ी इलायची है, एक छोटी इलायची है, चार लौंग है, एक बादियान का फूल है, दालचीनी, जावित्री है, सारे मसाले हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो इसे तेल में भी डाल सकते हैं। तो मैं तो भूल गई थी <laughs> सच्ची बात तो ये तो मैंने ऊपर से डाल दिया, खुशबू आ ही जाएगी क्योंकि अभी हमारा ऑयल में चिक, सिर्फ चिकन पड़ा, ठीक है। तो गरम मसालों के साथ अपने चिकन को अच्छे से फ्राई करेंगे, नमक अभी नहीं डालना ताकि हमारा चिकन पानी ना छोड़े। अब देखिए हमें थोड़ा सा डिफरेंट किस्म का बना रहे हैं हरी मिर्च और टमाटर, तो वो तो डालना ज़रूरी है। तो देखिए चार छोटे टमाटर ले लिए हैं, देखिए इस तरीके के, उनको मैंने मोटे मोटे टुकड़ों में काट लिया। छः सात हरी मिर्ची हैं, दो मोटी वाली हरी मिर्ची और आधा चम्मच ज़ीरा। इन सबको हमें फाइन पीसना है, लेकिन अभी कुछ और भी ऐड करेंगे। तो देखिए थोड़ा सा लहसुन है एक पॉट पूरा और एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा है, ठीक है ना। इसको हम टमाटर प्याज और जो सॉरी टमाटर अदरक और जो हरी मिर्च वगैरह लिए ना, मैं उसमें ये अपना लहसुन और अदरक को ये देखिए इस तरीके से ऐड करके बिल्कुल फाइन पेस्ट, मतलब बिल्कुल फाइन पीस के लेके आएंगे मिक्सी में, ठीक है ना। और देखिए इधर हमारा चिकन भी फ्राई हो रहा है माशाल्लाह से, आप इसका कलर देख सकते हैं। इस तरीके से हमारा चिकन अच्छे से फ्राई हो जाना चाहिए। तो देखिए ये वाला चिकन हमारे बचपन का चिकन है, हमारी मुमानी इसे बना के हमें खिलाया करती थी और हमें बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया करता था ये चिकन खाने में, क्योंकि हमारी अम्मी हमेशा कोरमा बनाती थी या फिर ग्रेवी वाला बनाती थी या फिर स्टू, लेकिन ये थोड़े से नए अंदाज़ का और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है ये टैंगी सा चिकन खाने में, ठीक है ना। तो देखिए बढ़िया तरीके से हमारा चिकन फ्राई हो चुका है माशाल्लाह। अब जो हमने प्याज टमाटर की ग्रेवी बनाई ना हरी मिर्च की, सॉरी, प्याज बार बार आ रही है मेरे मुँह पर, लेकिन सिर्फ अदरक और लहसुन और प्याज टमाटर की ये ग्रेवी है उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। देखिए बहुत ही सिंपल बेसिक मसालों से हमारी बनी है, इसमें कुछ भी ताम झाम इस ग्रेवी में, इस सालन में नहीं जाएगा और सब्ज़ी हमारी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और टेस्टी बनेगी, ठीक है ना। तो देखिए इसको थोड़ा सा हम चला लेंगे और कुछ मसाले ऐड करेंगे अपनी सब्ज़ी में। तो देखिए मैंने डाले दो चम्मच भर के धनिए का पाउडर। तो देखिए चम्मच ये वो वाला जो मसालों में आता है, हाफ टी स्पून हम डालेंगे हल्दी कलर के लिए और एक चम्मच भरकर मैं इसमें डालूंगी कश्मीरी लाल मिर्च। आपके ऊपर डिपेंड है कि आपकी हरी मिर्च कितनी तीखी है। देखिए मेरी हरी मिर्च जो ज़्यादा तीखी नहीं थी इसलिए मैंने लाल मिर्च ऐड किया। अगर आपकी हरी मिर्च ज़्यादा ही तीखी है, तेज़ है, तो आप लाल मिर्च को पूरी टोटली स्किप कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा इसलिए डाल दिया कि कलर आ जाएगा तो वीडियो में देखने में थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ठीक है ना। तो आप चाहें तो टोटली स्किप कर सकते हैं, खाली हरी मिर्च का बनाई वो हम वैसे ही बनाते थे, सिर्फ मैंने वीडियो के लिए थोड़ी सी लाल मिर्च डाल दी तो कि इसका कलर काफ़ी खूबसूरत हो जाए, ठीक है ना। बस अब इसको मसालों के साथ हम भून लेंगे और उससे पहले देखिए हमारे जो थोड़ा सा भुन जाए, ये हल्का सा इसमें से कच्चियान निकल जाए, उसको उसके लिए हम इसमें थोड़ा सा जो जार है ना हमारा, जो जिसमें हमने प्याज टमाटर लहसुन वगैरह पीसा, उसको खंगाल कर हम इसको डाल देंगे। ये देखिए, और सारा पोंछ पाछ कर इसको हम ढक देंगे जब तक कि जब तक मसाला भुन जाए, ठीक है ना। बीच बीच में आप इसको चला भी सकते हैं, लेकिन मैं इसको ढककर सिंपली मैंने सिर्फ एक बार भुना और माशाल्लाह मेरा मसाला एकदम परफेक्टली भुन गया था, ठीक है ना। तो बस इसको दो मिनट बाद देखते हैं हमारा मसाला, ये देखिए माशाल्लाह कितनी खूबसूरत हमारी सब्ज़ी लग रही है और खुशबू मैं आपको क्या ही बताऊँ, आप बनाना आपको पता चलेगा कितनी अमेजिंग इसकी खुशबू आ रही है, बहुत ही शानदार खुशबू आ रही है। देखिए मसाला कितना अच्छे से भुन चुका है और इसकी ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है, ठीक है। तो देखिए मसाला हमारा ऑलमोस्ट भुन चुका है। देखिए मैं आपको लेग पीस की लेग पीस दिखा रही हूँ, हड्डी से जो चिकन है वो भी छूटने लगा है, इसका मतलब ये बहुत अच्छे से गल चुका है, ठीक है ना। तो इसको थोड़ा सा और भून लेंगे और जो हमने ब्राउन वाली प्याज को भून के रखा हुआ है ना, उसको हम बिल्कुल बारीक पीस लेंगे और वो भी हम इसमें मसाला भुनने के बाद ऐड करेंगे, ठीक है ना। तो ये सारी सिर्फ प्याज है, पानी में डालकर मैंने मिक्सी से बारीक पेस्ट बना लिया। आप चाहें तो हाथ से भी करारा करके इसको तोड़ के डाल सकते हैं, हाथ से चूरा बनाकर, ठीक है ना। तो देखिए इस तरीके से इसको थोड़ा सा और भून लेंगे प्याज, भुनी हुई प्याज के साथ, तो दोबारा से तेल अच्छे से छूट जाए। तो देखिए इस तरीके से माशाल्लाह कितना बढ़िया से हमारा मसाला भुनने पर आ चुका है, तकरीबन भुन ही चुका है। तो देखिए बढ़िया तरीके से मैं इसको भून रही हूँ और इसको ये हमारी सब्ज़ी बन चुकी है। सिर्फ हम इसे दो मिनट के लिए दम देंगे और हमारी सब्ज़ी ऑलमोस्ट डन हो जाएगी। देखिए आप इसे चावल के साथ खा लें, नान के साथ खा लें, घर की रोटी के साथ खा लें, ज़बरदस्त इसका स्वाद है। बस हरा धनिया ऐड कर देंगे। मैंने गैस बंद कर दी थी दो मिनट के लिए ताकि इसकी जो भाप है वो शांत हो जाए, ठीक है ना। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। तो ज़बरदस्त चिकन बनाएं, खाएं। और देखिए हमने तो डिनर में बनाया था और बहुत ही अमेजिंग इसका टेस्ट था। तो फटाफट से भाई मुझसे तो सब्र नहीं हो रहा है, तो मैं फटाफट से इसको निकाल लेती हूँ, सर्व करती हूँ। तो देखिए फटाफट से हम इसको सर्व कर लेते हैं। माशाल्लाह से कितना खूबसूरत लग रहा है और खुशबू तो मैं क्या ही बताऊँ। तो जल्दी से बनाइए, खाइए इस चिकन को।
देखकर और देखिए मैंने रोटी ली, मैं एक बाइट आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट हमारी, ये देखिए कितना सॉफ्ट, बहुत ही ज़्यादा गर्म है, मेरे हाथ जल रहे थे। ये देखिए इस तरीके से मेरे हाथ बहुत ज़्यादा जल रहे थे तो मैं इसको तोड़ा और बहुत ही अमेजिंग इसका टेस्ट था माशाल्लाह। आप बनाएं नई तरीके का चिकन, बच्चों को खिलाएं और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें, दुआओं में याद रखें और कमेंट ज़रूर करें और एक लाइक भी करें। अल्लाह हाफिज़।